महा भारत युद्ध में पांडवों ने बहुत कुछ खो दिया शिरेकृष्ण ने योधिस्टर से पश्यताप करने को कहा और बोले महादेव इन पापों से मुक्ति दिला सकते हैं शिव पांडवों के द्वारा किये गए कृत्य से क्रोधित थे और इसलिए इनसे मिलना नहीं चाते थे पर पांडव शिव की खोज में हिमाले पहुँचे और उन्हें भीम ने बैल रूप में पैचान लिया नमशकार में तरों हमारे चैनल पर आपका स्वागत है इस सार को जानने के लिए इस वीडियो को आन तक जरूर देखिएगा जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा लाइक करिएगा और अपनों के सांद शियर करना ना भूलिएगा कुरुक्षेत्र के भूमी पर 18 दिनों तक चले महाभारत के भीशन युद्ध के बारे में हम सभी जानते हैं इस युद्ध के कारण कुरुक्षेत्र की भूमी सेना के रक्त से लाल हो गई और कैसे इस युद्ध में सभी रिष्टे कुरबान हो गए चाहे वो गुरु का प्रयाश्चित करना चाहिए साथ ही इस पाप से मुक्ति पाने के उपायों के बारे में सोचना भी चाहिए इस विशे पर एक दिन पांडव और भगवान कृष्ण एक साथ बैठ कर इसके परिणाम के बारे में चर्चा कर रहे थे तभी शिरिकृष्ण ने उन्हें पश तो शिरे कृष्ण ने बताया कि भगवान भोले ना थी उन्हें इन पापों से मुक्ति दिला सकते हैं इसके बाद सभी पांडव भगवान कृष्ण की आज्रीजा से मिलने निकल पड़े, पांडव भगवान शिव की नगरी काशी पहुँचे हालाकि भगवान शिव को पांडवों के आने की सूचना उने पहले ही मल चुकी थी लेकिन वो उनसे मिलना ही नहीं चाते थे क्योंकि पांडवों दुआरा किये गए ब्रह्म हत्या, गौत्र हत्या के पापों से भगवान शिव अत्यादिक रोधित थे, वो पांडवों से मिले बिना ही वहां से चल दिये, काशी नगरी में हर जगा पांडवों ने भगवान शिव को ढूंडा, लेकिन वो कहीं नहीं मि अब महादेव ने सोचा कि अरे ये लोग तो यहां भी आ गए अब क्या करें तब तक महादेव को जानवरों का एक जुंड दिखाई दिया फिर क्या था महादेव एक बैल का रूप ले लिए और उन पशुओं के जुंड में शामिल हो गए गडवाल के पहाड़ों पर भी प पाय सूचा और उन्होंने अपने शरीर को पहाड़ों से भी बड़ा बना दिया उन्होंने अपना एक पैर एक पहाड़ी पर और दूसरा पैर दूसरी पहाड़ी पर रख और महादेव को वो ढूड़ने लगे भीम के विराट रूप को देखकर वहां मौजूद सभी जान जिच गए कि ये बैल महादेव का रूप है जो बैल का अफतार लेकर हमसे छिप रहे हैं अब महादेव को भी पता चल गया था कि भीम ने उन्हें पैचान लिया है ये देखकर वो बैल के रूप में प्रित्वी में समाहित होने लगे भगवान शिप के बैल अफतार को प् पीट की आकरती, पिंड के रूप में शिरी केदार नात में पूजे जाते हैं। आज भी उसी स्थान पर चार केदार हैं और ये सभी उतराखंड राजे में अस्थित हैं। इन में भगवान शिफ के बैल रूपी अफ्तार का मुख रुदरनात में, भुजाएं तुंगनात में, नाभी महादेश्वर और जटाएं कलपेश्वर में प्रकट हुए। इन पांच स्थानों को सामुहिक रूप से पंच केदार कहा जाता है। भीम द्वारा भगवान शिफ के बैल अफ्तार की पीट पकड़ने के बाद वह वही रह गई। आगे बढ़ाया और केदारनात मंदर के निर्वान में योगदान दिया। इसी केदाननात मंदर के पास तपस्या की और समाधी ली। उनकी समाधी आज भी केदाननात मंदर के पास स्थित है। फिर दसवी से तेरवी शताबदी के बीच कई भारतिय राजाओं ने मंदर का जणुधार करवाया था। एक किदवन्ती के अनुसार इस मंदर का निर्माण राजा भोज ने करवाया है जो की सन 1076 से 1099 काल के थे। गवालियर की राजा भोज स्तुरूती के अनुसार है। बहर आंगन में भगवान शिफ के वाहन के रूप में नंदी बैल विराजमान है जिनकी श्रधालू पूजा करते हैं। ये धाम कत्युहारी शैली में बना है। इसके निर्माण में बड़े भूरे रंग के पत्रों का परियोग किया गया है। मंदिर की छत लकडी की बनी है जिसके उपर सोने का कलश है। मंदिर को तीनो भागों में बाटा गया है। पहला गर्व गरह है। दूसरा दर्शन मंडब जहां आंगन तुक एक बड़े प्रागण में खड़े होकर पूजा करते हैं। तीसरा सभा मंडब जहां सभी तीरत यातरी एकतित होते हैं। पुराणिक मान्यता के अनुसार पुरी काशी, गुप्त काशी, उत्तर काशी, शेतर शिव के त्रशूल पर स्थित है। यहीं से नर्क और यहीं से स्वर्ग जाने का रास्ता है। शिफ पुराण के अनुसार यदि कोई व्यक्ती बद्रीवन की आतरा कर नर और नारायन तथा केदारेशवर शिफ के सोरूप के दर्षन करे तो उसे मोक्ष की प्रापती होती है। एक पुराणिक कथा के अनुसार भगवान विश्णु के अफ्तार महा तपस्वी नर और नारायन रिशी हिमाल्य के केदार श्रिंग पर तपस्या किया करते थे। उनकी पूजा से प्रसन होकर भगवान शिप रकट हुए और उन्हें जोतर लिंग के रूप में सदा जीवित रहने का वरदान दिया। साल 2013 के प्राकृतिक आपदा में आदी श्रंकाचार्य की समादी स्थल भे गई थी। इसके बाद भारत सरकार उत्रखंड सरकार द्वारा केदार नाथ धाम आदी श्रंकाचार्य की समादी और इसके आसपास के स्थानु का जण ध्यार किया गया। केदार नाथ को अद्बुत उर्जा का केंद्रमाना गया है। पहाडियों से घिरे इस तीर तिस्थल की महिमा निराली है। यहाँ बाबा के दर्शन से पहले केदार नाथ के रास्ते में आने वाले गौरी कुंड में सनान करने का विधान भी है। अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा होते से ज्यादा से ज्यादा शियर करें। ऐसी ही रोचक बातों को जानने के लिए और इसी तरह की अन्य वीडियो को देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। तो मित्रों आज के लिए इतना ही। हर हर महादेव।